स्वागत है दोस्तों निमाई कुमार की इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है NKD infotech. फिलहाल आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कुछ बेसिक चीज़ों को और जानने वाले हैं कि फ़ोटो, ऑडियो और वीडियो को कैसे इंपोर्ट करते हैं टाइमलाइन पे और उसको हम लोग किस तरह से एडिट कर सकते हैं। इससे पहले वाला जो मेरा वीडियो है फर्स्ट पार्ट, उसमें हम ये बताए हैं कि KineMaster के ज़रिए छोटे से छोटे यूट्यूबर्स और बड़े से बड़े यूट्यूबर्स अपनी वीडियो को कैसे यूज़ करते हैं, उसको कैसे यूज़ में लाते हैं। दूसरा चीज़ हम बताए थे कि KineMaster अगर आप यूज़ करना नहीं जानते हैं तो सबसे पहले आपको उसको इंस्टॉल करना होगा और इंस्टॉल करने का प्रोसेस क्या है वो भी मैं फर्स्ट पार्ट में बताया हुआ हूँ। फिलहाल आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि टाइमलाइन पे फ़ोटो, ऑडियो और वीडियो को कैसे इंपोर्ट करते हैं और effect को कैसे डालते हैं। धीरे धीरे हम लोग ये सारी चीज़ों को जानेंगे और धीरे धीरे करके हम लोग आगे भी बढ़ेंगे, ठीक है। तो कुछ बेसिक चीज़ों को सबसे पहले जानना ज़रूरी है वीडियो को शुरू करने से पहले। तो जैसे ही आप KineMaster का ऐप ओपन कीजिएगा, आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक। आपको यहाँ पर पहला, ये दूसरा और तीसरा, ये पहला और तीसरा जो है ये आपका काम का चीज़ नहीं है, बाकी नीचे वाला आपका कुछ काम का चीज़ नहीं है। कुछ सेटिंग्स वगैरह है, लेकिन ये सब आपको ज़्यादा छेड़खानी नहीं करना है। जब आप इसको इंस्टॉल कीजिएगा वो कुछ एग्री के लिए प्रोसेस मांगेगा, आपको बस ओके ओके टिक आउट करते जाना है, आपका KineMaster इंस्टॉल हो जाएगा। तो पहला और तीसरा आपका कोई काम का नहीं है, जो मेरा काम का चीज़ है वो मेरा बीच वाला है, जहाँ पर आपको एक प्लस का साइन इस तरह से दिख रहा होगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले प्लस वाला साइन पे टिक आउट करते हैं। तो जैसे ही आप टिक आउट कीजिएगा आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा फिर से तीन। तो अगर आपको इंस्टाग्राम या फेसबुक के लिए वीडियो बनाना है तो आप क्या कर सकते हैं, वन रेशियो वन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको टिकटॉक, ठीक है, टिकटॉक, we go वीडियो, क्वाई ऐप, तो ये सारी चीज़ का अगर वीडियो आपको बनाना है तो आप इस चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, यानी नाइन रेशियो सोलह का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जो यूज़ होने वाला है वो मेरा है सिक्सटीन रेशियो नाइन, यानी कि आप वीडियो अगर बनाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या करते हैं, इसी के यूज़ करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस रेशियो में हमको यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना है तो आप सिक्सटीन रेशियो नाइन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको जो रेशियो में वीडियो को एडिट करना है उस रेशियो में आप उसका यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोसेस से। तो फिलहाल अभी मैं बात करने वाला हूँ सिक्सटीन रेशियो नाइन के बारे में, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर यूज़ होता है इसी का सिक्सटीन रेशियो नाइन। तो हम लोग क्या करते हैं कि सिक्सटीन रेशियो नाइन ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप सिक्सटीन रेशियो नाइन ओपन कीजिएगा, आपके पास इस तरह का एक इंटरफेस देखने को मिल जाएगा फिर से, ठीक है। तो इन चीज़, ये अभी जितना भी चीज़ है ये ज़्यादा कुछ हाईलाइट नहीं है। आपके पास जो हाईलाइट वाला चीज़ है, एक मीडिया है, ठीक है, एक मीडिया आपको देखने को मिल जाएगा, एक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, और एक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, और एक यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा। तो ये चार चीज़ आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है कि ये चार चीज़ का यूज़ क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग इस चीज़ के बारे में जानते हैं कि ये चीज़ क्या होता है। तो देखिए ऑडियो, यहाँ पर आपको तीन चीज़ मिल जाएगा, audio, audio master volume, project master volume. तो ये आपका हंड्रेड परसेंट रहेगा और ये आपका ऑफ रहना चाहिए। उसके बाद अगर हम वीडियो में जाते हैं तो video fade in start of project, तो फेड इन और फेड आउट के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ये आप अपने मर्जी से यूज़ कर सकते हैं इसका। उसके बाद हम लोग जाते हैं एडिटिंग में। एडिटिंग में जाने के बाद default duration of photo clip, आप जो फोटो उसमें इंपोर्ट कीजिएगा वो कितना ड्यूरेशन का आप रखना चाहते हैं। तो यहाँ मैनुअली जो होता है वो फोर पॉइंट फाइव यानी कि लगभग लगभग चार सेकेंड का वो होता है ड्यूरेशन, ठीक है। आप अपने हिसाब से उसको फिर बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। उसके बाद हम लोग अगर एडिटिंग में जाते हैं फिर से, तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे fit in screen, fill screen, key burns और की बर्न्स फेस रिकॉग्नाइजेशन। तो आपको इन सबको छेड़खानी नहीं करना है, आपका जो फिट इन स्क्रीन है उसी को आपको डिफ़ॉल्ट रहने देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से टिक आउट कर लेना है और फिर से हम लोग जो है वो अपना जो मेरा फर्स्ट पोजीशन का इंटरफेस था उसी पे हम लोग आ जाएंगे। दूसरे बात, अगर हम लोग इस पर टिक आउट करते हैं तो ये मेरा क्या है, तो यहाँ से आपको क्या होगा कि यहाँ से आप जितने भी तरह का effect है, ट्रांजिशन का effect, वीडियो का effect, ऑडियो का effect, तो ये सारा चीज़ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बट अगर आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड किए हैं kine master को, तो यहाँ पर जब आप जाएंगे तो आपको कुछ कुछ चीज़ें जो है वो फ्री वर्जन में मिल जाएगा, लेकिन आप कुछ कुछ आ, मतलब ऐसी चीज़ होती है जिसको आपको ख़रीदना पड़ सकता है। तो इसका भी मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा एक दो दिन बाद या एक दो वीडियो के बाद कि आप सारा चीज़ यानी कि जो पेड वर्जन वाला effect है उसको भी आप फ्री में कैसे यूज़ में ला सकते हैं उसको इंस्टॉल करके, ठीक है। तो ये तो बात की बात है कि इसका यूज़ हम लोग किस प्रकार से कर सकते हैं। उसके बाद चौथा जो मेरा है, तो चौथा मेरा ये है, तो इसका यूज़ हम लोग क्या कर सकते हैं, तो इसको जैसे ही आप टैप कीजिएगा तो आपके पास यहाँ दो इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, यानी कि कैमरा और एक कैम रिकॉर्डर। तो कैमरा का यूज़ क्या कर सकते हैं कि कैमरा का यूज़ जनरली आप क्या कर सकते हैं, फ़ोटो वगैरह को क्लिक करने के लिए कर सकते हैं। और कैम रिकॉर्डर का यूज़ क्या कर सकते हैं, आप वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए कर सकते हैं। अगर आप KINEMASTER के थ्रू वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो डायरेक्टली आपका एडिट का प्रोसेस KINEMASTER में आ जाएगा, ठीक है। अगर आप मैनुअली आपका जो डिफ़ॉल्ट कैमरा है उससे अगर आप कैप्चर करते हैं तो आपको मैनुअली क्या करना पड़ेगा, उसमें इंसर्ट करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ से आप अगर आप कोई भी चीज़ को रिकॉर्ड करते हैं तो डायरेक्टली आपके इसमें एडिट में आ जाएगा। तो ये तो हो गई बात। तो हम लोग बैक चले जाते हैं और उसके बाद जो मेरा ये है मीडिया, तो इस मीडिया में क्या होता है कि इसी से आपको सारा चीज़ लाना है, फ़ोटो, ऑडियो, वीडियो, जितना भी चीज़ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, मीडिया को क्लिक करते हैं। तो जैसे आप क्लिक कीजिएगा आपके पास इस तरह का कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फिर से बैकग्राउंड, फेवरेट, क्लाउड स्टोरेज और स्टोरेज। तो इन चार इन चार चीज़ को जानना बहुत ही ज़रूरी है। बैकग्राउंड, आप अगर फर्स्ट में ही कोई बैकग्राउंड देना चाहते हैं, ब्लैक, वाइट या कुछ डिफ़ॉल्ट आपका जो है वो कलर्स को दिया गया है, तो इन कलर्स को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं। तो बैकग्राउंड कलर जो यहाँ पर मैनुअली दिया गया है, ज़्यादातर लोग क्या कर सकते हैं, क्रोमा जब हम लोग यूज़ करते हैं, ग्रीन स्क्रीन का यूज़, तब हम लोग ज़्यादातर क्या कर सकते हैं, बैकग्राउंड का यूज़ करते हैं, क्योंकि क्रोमा की में हम लोग ग्रीन कपड़ा का यूज़ करते हैं और उसका जब हम लोग को बैकग्राउंड चेंज करना होता है उसमें हम लोग कुछ कलर का यूज़ कर सकते हैं। आप डिफ़ॉल्ट आपका कोई इमेज है उसको भी आप डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ डिफ़ॉल्ट ही कुछ कलर्स को दिया हुआ। उसके बाद फेवरेट, आपको कोई चीज़ अगर अच्छा लगे तो आप इसको यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं। क्लाउड स्टोरेज, आपका कोई अगर मेल वगैरह तो उसको आप लोग क्लाउड में, जैसे गूगल क्लाउड हो जाता है, इस प्रकार से आप लोग को इसमें सेव करके कुछ चीज़ों को ला सकते हैं। और जब आप KINEMASTER का यूज़ करें तो उसमें आप लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। और लास्टली जो आता है मेरा स्टोरेज, तो स्टोरेज में क्या होगा, आपका इंटरनल और एक्सटर्नल, यानी कि आपके पास अगर एसडी कार्ड है तो यहाँ पर एसडी कार्ड आपका शो हो जाएगा और इंटरनल शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको देख पा रहे हैं, यहाँ पर दो चीज़ मेरे पास आ गई है, एक इंटरनल एक एक्सटर्नल। तो हम लोग क्या करते हैं, अभी हम लोग बैक जाते हैं और यहाँ से हमें कोई कलर ले लेते हैं, यानी कि मैं यहाँ से एक ये कलर को ले लेता हूँ। तो ये मेरा जो है ये टाइमलाइन पे मेरा आ चुका है, ठीक है, ये मेरा टाइमलाइन पे आ चुका है। अब हमको सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे हम टिक कर लेते हैं तो आपके पास टाइमलाइन पे ये चीज़ आ गया है, ठीक है। अब इसको हम अगर प्ले करते हैं तो आप देख पाएंगे, ठीक है, तो ये मेरा टाइमलाइन पे आ चुका है। अब इसको आप चाहें कि हम बड़ा करें या छोटा करें तो सिंपली आपको क्या करना है, इस पर टैप करना है और टैप करने के पास आपके पास इस पोर्शन को आपको क्या करना है, सिंपली क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यानी कि अगर आगे तरफ आप स्क्रॉल स्क्रॉल करते हैं तो आपका जो है ये इमेज बढ़ता चला जाएगा। आप जितना मिनट का बनाना चाहते हैं, ठीक है। आपके पास यहाँ टाइम भी शो होगा कि आप कितना देर का बना रहे हैं। जैसे अभी ये तेईस सेकेंड का हो चुका है। उसके बाद हम लोग को सिंपली क्या करना है, फिर टिक आउट कर लेना। तो इतना मेरा तेईस सेकेंड का ये मेरा इमेज जो है वो बन चुका है, यानी कि तेईस सेकेंड तक का हम वीडियो को यहाँ पर कुछ कर सकते हैं अपने काम के लिए। उसके बाद जो खास बात है, ये चीज़ जैसी आ जाएगा आपके पास बहुत सारा चीज़ हाईलाइट हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपका बैक पोर्शन हाईलाइट हो जाएगा। यहाँ से स्क्रीन को आप कैप्चर कर सकते हैं, यहाँ से शेयर कर सकते हैं या वीडियो को इंपोर्ट कर सकते हैं, यहाँ पर ब्राइट को बढ़ा सकते हैं। इस काफ़ी सारा चीज़ आपको हाईलाइट हो जाएगा। आपको यहाँ पर प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा, ऑडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, वॉइस का ऑप्शन मिल जाएगा, लेयर का ऑप्शन मिल जाएगा और मीडिया का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करें लेयर, ठीक है। तो अगर आपके पास लेयर जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो अगर आपके पास मीडिया का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, बहुत ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें आप kine master को अगर यूज़ करते हैं, उसको इंस्टॉल कर लेने के बाद ये मीडिया का ऑप्शन नहीं आता है। लेकिन आप मेरे अगर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाते हैं वहाँ पर आपको लिंक मिलेगा, उस लिंक को आप ओपन कीजिए और उस kine master को आप ओपन कीजिए तो आपको यहाँ पर मीडिया का भी ऑप्शन मिल जाएगा। मैं जल्द ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ये लिंक और वहाँ से भी आप लोग इस kine master को यूज़ कर सकते हैं। और ये kine master पूरी तरह से क्रैक वर्जन है, ठीक है, यानी आपको यहाँ पर सब चीज़ मिल जाएगा। उसके पास आपके पास मिल जाएगा effect, उसके बाद ओवरले, उसके बाद टेक्स्ट, उसके बाद हैंड राइटिंग। यानी आप कुछ हैंड राइटिंग के ज़रिए लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं टाइमलाइन पे, टेक्स्ट कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, ओवरले, यहाँ पर आपको काफ़ी सारा क्या होगा कि आपको effect देखने को मिल जाएगा। effect में जाते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत सारा effect देखने को मिल जाएगा। और मीडिया में क्या होगा कि आप टाइमलाइन पे फिर से कोई वीडियो या ऑडियो को ला सकते हैं। उसके बाद हम लोग बात करें वॉइस की, तो अगर आपका कोई वीडियो है उसमें वीडियो अगर साइलेंट है और आप एक्सटर्नली क्या कर सकते हैं, उसमें अगर आप अपना वॉइस को डालना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ से क्या कर सकते हैं, वॉइस को क्लिक कर और आपका वॉइस रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर है ऑडियो, तो अगर आप तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ऑडियो। तो अगर आप अपने वीडियो में कोई ऑडियो को इंपोर्ट करना चाहते हैं, मान लीजिए आपका एक कहीं से आप वीडियो को शूट कर लिए, ठीक है, शूट करने के लिए आपका जो सराउंडिंग वाला नॉइज़ है उसमें काफ़ी ज़्यादा होगा, तो उसको आप म्यूट करके आप अपने चॉइस का कोई भी ऑडियो को उसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपका वीडियो का क्वालिटी बहुत ही सुंदर और अच्छा देखने को मिल जाता है, क्योंकि बैकग्राउंड नॉइज़ हट जाता और आप अपने हिसाब से कोई भी अच्छे खासे ऑडियो को उसमें डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से ये चीज़ का यूज़ हम लोग कर सकते हैं ऑडियो में, ठीक है।